आउस बिल्लाहिमिन शेटवान रॉजीम बिस्मिल्लाहिर रॉख्मान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मौसिन एक बार फिर आप लोगों के साथ अब जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें ताके मेरी हर आने वाली जो वीटियो है वो आप लोगों तक पहुंच सके और आप उससे सीख सकें और साथ के साथ बेल के आइकान पर भी क्लिक कर लें ताके जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आपको सबसे प का इसमें मैं केस दिया गया, डेट्स आर neden इसमें मैं कीस दिया गे फिकात आर कम लीक ताम इवीवग गाल कान ने विफितार हिसमें मैं कीस क्रिट अअ कामेरे चुर कामें और साथ sa Tech गेंड थेश्र、 सामेरे बिसक्राइट अक्वे थूर्म, अगान देट्दी काहे शूर sta तो इसकी कीमत है वोब फाइबर है और मंथ में हम रमजान के मन्हें हमारी यूज करते हैं कि यह थे हमारी अर्जी बहाल रखता है जैसे ही माई रमजान आता है तो इसकी जो कीमत है वो भी इंक्रीव आ जाती है ये हमारे पाफ एक केस है Suppose the initial demand and supply equation the dates are given follow जो खजूर की demand है या जो supply है वो हमें दी गई है QF is equal to 240 जमा 0.3 P ये पहली equation है QD is equal to 300 minus 0.20 P ये हमारी demand की equation आ गई जी अब हमें require क्या है जी require है जी first of all we have to find out the marketing market clearing level of quantity and price of dates before demand change मतलब माह रमजान पे पहले उसका marketing का जो clearing level है वो क्या है और second जो requirement है वो है find the market clearing level of quantity and price of date after the demand change के माह रमजान में या माह रमजान के बाद क्या होगा last में में दिया गया find out the price last of demand of date at initial equilibrium price and quantity and interrupt the result हमने equilibrium price last of demand बतानी है और फिर उसकी वज़ा हत भी कर दी है यह है दोस्तों हमारी assignment ECU 402 की अब हमेने इसे solve कैफे करना है तो चलिए हम इसके solution की तरफ चलती है first tip में जो requirement है marketing clearing level हमने बताना भी फोर रमजान यह मैंने यह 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 यहां पर हैटिंग दे दिया उसके बाद है market clearing level of price last year price and quantity जो marketing clearing level है इसको हम equilibrium भी कहते हैं और equilibrium की जो equation marketing clearing level की वो है QD is equal to QF मतलब quantity demand जो है वो बराबर होती है quantity supply के इसमें हमारे पार quantity demand की जो equation है वो 300-0.20p है और जो quantity supply की equation है वो 240 जमा 0.30p है जब हमने इसको आगे फर्दर solve किया तो हमने P वाली value को एक साइट पर कर लिया और जो दूसरी constant value है उनको एक साइट पर कर लिया तो 0.30p minus 0.20p equals minus 300 और plus 240 तो हमारे पास 0.50p आगया और equals आगया minus 60 के क्योंकि minus 300 है तो minus वाली बढ़ी है तो minus 60 आगया जो पी हमने इसको एक साइट पर कर लिया इसको भी डिवाइड किया पॉइंट 50 के साथ इसको भी 0.50 के साथ इसको भी पॉइंट 50 के साथ तो मारे पास minus 120 आगया माइनस माइनस दोनों साइटों से खतम करेंगे तो पी is equal to 120 तो यह हमारी प्राइस हा जाएगी इकलिब्रियम की इसके बाद पी equals 120 पूट दी प्राइस वैलियू उन्टी डिमांड एक्वेशन फार क्लेरिंग लेवल ओफ कॉंटरी अब हमने क्लेरिंग लेवल ओफ कॉंटरी देखनी है क्योंकि पहले हमेंने क्लेरिंग लेवल ओफ प्राइस देखा तो वह हम डिमांड की इक्वेशन के अंदर हमने पी की वैल्यव प्राइस की वैल्यू पूट की तो मारपा 300-0.20 पी यह मारपा दिमांड की इक्वेशन है इसके अंदर हमने पूट किया 300-0.20 इंटू 120-300-24 क्योंकि 0.20 मल्टिपलाई भाइन तो हमारे पाफ आनसर अजया वह 276 यह हमारपास कौंटरटी है मार्केटिंग लेवल की यह जो हम इसको यह पह सकते हैं कि यह एसी कीमत जिसके ओपर quantity supply और quantity डिबन परावर हो जाए इसको equilibrium कहते हैं तो इसमें मारे पर price जब ऐसे बीस और quantity demand या और quantity demand या supply जो है वह 206 तर है अब यह हमारी रिकॉर्मेंट यह सेकंड रिकॉर्मेंट है marketing clearing level आफ्टर रमजान अब आफ्टर रमजान फिरस क्या हुआ है जी हमें QD की एक्वेशन जो है वो चेंज हो गई है उसमें 320-0.10 आगा जबके पिछले में हमारे पाफ 300-0.20p था तो यहां पर 320-0.10p है तो इसको आगे जब हमने फर्दर फॉल गया तो हमारे पाफ minus 0.30p minus 0.10p equals minus 320 जमा 240 तो जब minus 320 में से 240 निकाले तो minus 80 बच गया और इतर minus 30 और minus 10 जो है minus 40 बन गया अब p equals हमारे पाफ 200 है और put the price value into the demand equation for clearing level of quantity तो हमने qd is equal to 320-0.10p आ गया 320-0.10 into 200 आगा जिए 200 को जब हमने multiply किया 0.10 तो हमरे पर 20 आगया जब 320 में से minus 20 को तो हमारे पाफ जो demand है वो 300 अब देखें पीछे हमारे पाफ price 120 और demand 276 है अब आगे हमारे पाफ प्राइस 200 हो गई है और demand 300 हो गई है यह हमारी हो कई जी सेकिंड इस assignment की requirement आगे थर्ड requirement में क्या है जी थर्ड में हम से पुछा गया जी price elasticity of demand अब price elasticity of demand calculate करने का जो formula है वो delta q divided by delta p मतलब change in quantity divided by change in price multiply by p divided by q p से मुराद price है और divided by q q से मुराद quantity है भी आपर मैंने लिखा change in price change in demand अब price जो हमरे पाफ पहले 120 थी और बाद में जो price आई वो 200 आई अब change कैसे आ गया जी new p minus old p तो हमरे पाफ न्यूपी जो है वो 200 है minus 120 पी हमरे पाफ पुरानी है price तो 80 जो है इसके अदर change आ गया 80 रुपीज का जबके जो demand है उसमें क्या change आया जी डिमांड हमारी पुरानी 276 थी अब लेटर जो demand है वो जो बाद में change होई है वो हमरे पाफ 300 है तो इसको हमने 300 माइनफ 24 तब्दील होई है जबके price जाए वो 80 तब्दील होई है इसका मतलब यह है कि हमारी प्राइस है उसमें बहुत व्यादा तब्दीली आई है लेकिन जो demand है उसमें कम तब्दीली आई है आगे formula के अंदर हमने value support करती है अब देखें डेल्टा क्यू अब डेल्टा क्यू समर सब्सक्राइब और यह हमारी एक से कम है तो इसलिए हमें इसको कह सकते हैं कि यह हमारी in elastic है यह है दोस्तों हमारी assignment मौफिन भाई का channel देखते रही है youtube.com flash vff for you और मौफिन भाई की website vufff.com भी विदूर भी फिट कीजिए यहां पर आपको mid term और final term के अवाले से path paper available है और मौफिन भाई को दौा में याद रखिए thank you very much दोस्तों अलाहाफेज